नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको दिखाने जा रहे हैं MPL के बाद कैसे नज़ारा है हमारे माधवराव सिंधिया क्रिकेट स्टेडियम का। तो दोस्तों, आज के वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं ग्वालियर में बने न्यू क्रिकेट स्टेडियम के बारे में। जैसा कि आप देख रहे हैं, अभी यहाँ पे कुछ समय पहले जो है MPL के मैच हुए थे, जिसमें जबलपुर की टीम जो है वो अनबीटेबल रही और उसने जो है पूरा फाइनल मैच जीता। और साथ ही साथ दोस्तों, यहाँ पे फाइनल में इतनी ज़्यादा भीड़ हो चुकी थी कि उससे कंट्रोल कर पाना मुश्किल हो गया था। लोग बाग ने यहाँ पे जो है हुड़दंग मचा दी थी और स्टेडियम में जो है लाठी चार्ज वगैरह करना पड़ा, उसको व्यवस्था को संभालना पड़ा और मैच को जो है कंटिन्यू कराना पड़ा। तो दोस्तों फ़िलहाल अभी देखेंगे आप, एक समय यहाँ पे बहुत ज़्यादा चहल पहल और बहुत ज़्यादा भीड़ भाड़ थी, लेकिन अभी देख सकते हैं आप लोग यहाँ आपको बिल्कुल शांति देखने को मिल रही होगी और हम आपको पूरा स्टेडियम दिखा रहे हैं ए टू जेड। हम अभी खड़े हैं यहाँ पे, जहाँ पे जो है लोगों को बैठने की व्यवस्था की गई थी। यहाँ पे जो है पूरी ऑडियंस मैच देखने के लिए आई थी, वो यहाँ पे बैठा था, पूरा क्राउड यहाँ पे बैठा था। ऐसा माना जा रहा है कि कम से कम बीस हज़ार लोग जो है मैच देखने आए थे और उससे ज़्यादा कुछ लोग यहाँ पे आए थे जो कि वापस चले गए बिना मैच देखे, क्योंकि उन्हें जो यहाँ पे सीट वगैरह नहीं मिल पाई। इस चक्कर में यहाँ पे जो है बहुत ज़्यादा हुड़दंग वगैरह हो गया था। अभी आप देखेंगे दोस्तों यहाँ पे स्टेडियम पूरा खाली पड़ा हुआ है और हम आपको दिखा रहे हैं पूरा स्टेडियम का व्यू कि आप यहाँ पे देख सकते हैं किस तरीके से यहाँ पे स्टेडियम बना हुआ है। दोस्तों पूरी सीटिंग व्यवस्था सब अच्छी कर दी गई है और इसका सेकंड फेज़ का काम भी होना है। ऐसा अनुमान लगा जा रहा है कि कुछ समय बाद यहाँ पे इंटरनेशनल मैच भी शुरू हो जाएंगे। जी हाँ, आपको यहाँ कुछ समय बाद जो है, कुछ महीनों बाद यहाँ पे आपको यह हो सकता है अगले साल आपको यहाँ पे टीम इंडिया खेलती हुई दिखाई दे। ऐसा माना जा रहा है कि इंडिया और बांग्लादेश के बीच में जो मैच होने हैं उसमें से एक मैच यहाँ पे हो सकता है, लेकिन उसका यहाँ पे पहले से ही दोस्तों शेड्यूल फिक्स हो चुका है, जिसमें ग्वालियर स्टेडियम का नाम नहीं आया है। लेकिन अभी आप देखेंगे दोस्तों यहाँ पिच वगैरह सब तैयार है, ग्रास वगैरह सब अच्छी हो चुकी है। और हम देखें बाकी मैचों से, बाकी स्टेडियम से तुलना करें तो यहाँ पे काफ़ी अच्छा खासी व्यवस्था की गई है और स्टेडियम बहुत अच्छा है। अगर यहाँ पे मैच हो सकता है तो ज़रूर मैच कराएं, क्योंकि अब तो बहुत सारे मैच यहाँ पे हो चुके हैं और सारी टेस्टिंग वगैरह भी हो चुकी है। खुद बीसीसीआई के अध्यक्ष जय साहब यहाँ पे आए थे, कपिल देव जी भी यहाँ पे आए थे और मिस्टर सिंधिया जी भी यहाँ पे आए थे। उन्होंने जो है इसका इनॉग्रेशन किया था और दोस्तों इस स्टेडियम का नाम भी रखा था। देखते हैं इंडिया और बांग्लादेश के बीच में मैच यहाँ पे हो सकता है, क्योंकि कभी-कभी शेड्यूल जो है वो चेंज भी कर दिया जाता है। और अगर होता हो सकता है कि यहाँ पे मैच आपको देखने को मिल सकता है, लेकिन अभी हम सिर्फ आस ही लगा सकते हैं, कंफर्मेशन नहीं है। जब यह कंफर्मेशन हो जाएगा कि मैच यहाँ पे होना है, तब हम आपको जो है एक और वीडियो बना के उसकी अपडेट भी दे देंगे। फिलहाल आप देख सकते हैं दोस्तों, हम आपको पूरी कोशिश कर रहे हैं कि स्टेडियम अच्छे से दिखे, सारी चीज़ों को बारीकी से दिखाने की कोशिश कर रहे हैं। यहाँ देखेंगे आपको एम पी सी ए लिखा हुआ दिख जाएगा। यहाँ पे देखेंगे जहाँ पे साइड लाइन में पर्दे वगैरह लगाए जाते हैं ताकि बैट्समैन को कोई दिक्कत ना हो खेलते समय। ऊपर देखेंगे दोस्तों वहाँ मंदिर आपको दिखाई दे रहा है, जहाँ से हमने काफ़ी वीडियो बनाए हैं।
और दोस्तों आज हम अंदर आए हुए हैं और आपको पूरा अंदर से दिखा रहे हैं, क्योंकि जब भीड़ भाड़ होती है तो आप अच्छे से नहीं देख पाते हैं स्टेडियम के बारे में, लेकिन आप आज देखेंगे, आप आज को है पूरा अच्छे से स्टेडियम देख सकते हैं। यहाँ पे ग्रिल वगैरह लगा दी गई थी ताकि जो है यहाँ से जनसंख्या अंदर ना जाए, क्राउड अंदर ना जाए, और वैसा ही हुआ था क्योंकि भीड़ बहुत ज़्यादा हो गई थी तो हो सकता है क्राउड अंदर घुस जाता। इसलिए जो है इंडिया, पाकिस्तान, बांग्लादेश ऐसे देशों में आप देखेंगे आपको जो है स्टेडियम के आसपास में ग्रिल नज़र आती है, क्योंकि यहाँ के लोग जो हैं वो तोड़ के सीधे अंदर घुस जाते हैं। फिलहाल आप देख रहे हैं दोस्तों स्टेडियम बहुत ही प्यारा दिख रहा है, मौसम बहुत ही अच्छा दिख रहा है, साउथ एंड पवेलियन एंड सब आपको देखने को मिल जाएंगे। यहाँ पे मीडिया एंड भी आपको देखने को मिल जाएगा। हमारा अभी जो मैच हुआ था दोस्तों भाई लाइव दिखाया गया था और उसमें कमेंट्री वगैरह भी की गई थी, लाइटिंग वगैरह भी गई थी, लाइटिंग शो किए गए थे जो कि बहुत ही प्यारे थे। तो दोस्तों इससे आप आइडिया लगा सकते हैं कि हमारा मैच जो है यहाँ पे जब भी होगा इंडिया का, उस समय यहाँ पे क्या माहौल होने वाला है, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर लाइटिंग की व्यवस्था बहुत अच्छी की गई है, डीजे साउंड वगैरह लगाए गए थे, स्कोर बोर्ड वगैरह सब तैयार हो चुका है और यहाँ पे जो है मैच भी खेले जा चुके हैं। अब बस इंतज़ार है तो हमारे इंडिया टीम का मैच का, जो कि हो सकता है अक्टूबर में हो या फिर आने वाले सालों में आपको कोई भी सीरीज यहाँ पे होती हुई दिखाई देगी। तो दोस्तों फिलहाल इतना ही इस वीडियो में।